हमिर्पर डिग्री कॉलेस परशर में होली की रंगों में खलल पड़ गया जब अचानक की एक परध्यापक ने होली खेल रहे हैं चातर को थपड जड़ दिये मामला इतना गर्म हो गया कि चातर को थपड मारने के बाद गुसाए एसेफाई कारिकरताओं ने कॉलेस गेट पर धरना परध्यापक के खिलाफ कारवाही करने की मांग की हमिर्पक के डिगरी कॉलेस में होली खेल रहे चातर पर एक अध्यापक द्वारा मारपी करने का अरूप लगा है इसी के चलते कॉलेस में एसेफाई ने धरना परध्याशन किया और कॉलेस परशाशन के खिलाप जम कर नारिवाजी की एसेफाई के सदस्यों का कहना है कि इस तरह के गुंडागर्दी कॉलेस में सहन नहीं की जाएगी वहीं कॉलेस के परधानाचारय हर्दीव जंबाल ने बताये कि आज एसेफाई द्वारा धरना परधेशन गिया गया जिसमें चात्रों को बादचीत के लिए बुलाया गया है उन्होंने बताये कि बादचीत कर चात्रों की समस्या का निदान किया जाएगा जो भी इनको बोलना है उसको सुनुगा जैसे मैं एस साथ मैं बात्चीत करनी है तो ये गेट पर कुछ रचे खड़े हुए थे वही से इशुवात हुई है तो मैंने परसनेल बच्चों से मिला कि गेट पर खड़े हो कि आप बोली नी खेल सको है और इंस्टिशन के अंद वही और उसके बादात की बात सुनु जाएगी और बैठेंगे बच्चे अपने हैं स्टाप अपना है ऐसा कुछी अपियास कहीं भी किसी तरह की वही हमारे उनिये की पार्टिशन रूर ली है पक्षपात करना इंका करना की सब्सक्राइब में बच्चे सम्झाने पर ये ये भी गलत है कि अंदर आका के अंड़ी के इंकना में ऐसे रंग के इंकना वो गलत बात है तो अनुशाचन नहीं तर्म तो सहनी के लिए इन से बादचीत करूँगा बादचीत से क्या हल और मिरा अनुभवय के बादचीत से बहुत सा इचिजिए सुल जाती है SFI के केंपस परधान संतोष ने बताया कि आज कॉलेस में होली खेल रहे चातर के साथ अध्यापक ने मारपीट की है जिसके चलती अधरना परदर्शन दिया जा रहा है उन्होंने कहा कि एदी ऐसा ही कॉलेस में चलता रहा तो SFI कॉलेस का घिराब करेगी उन्होंने परशासन से चातर के साथ मारपीट करने वाले परध्यापक के खिलाफकार वाही करने की जोरदार मांग की है सर अधरना गया परदर्शन करेंगी और फिस्परस को में अधर करेंगी ने घृत्र करेंगी और सर के मेडिय के सामने लाइख से खिलाब परदर्शन दिर्ट करेंगी